यह ऐख लो क्यों वgenद क्लास इंसाने स्प्रो डाइलॉशी तो जैसा कि आपको पता है कि हम डिवर्स यॉशिव सक्ट कर रहे थे इसके बुलर्ट आयफ को डिसकस करे थे उसी सीरीज города यह मेरा 11 वीडियो है और हम इसके बाद अब वीडियो अप्लोड नहीं करेंगे डाइवर्सिटी ओफ लाइप पे अगर आपको सन 2023 देसंबर के लिए वीडियो चाहिए तो कमेंट करना परेगा और अभी तक मैंने जितना भी वीडियो अप्लोड किया है उसको आपको सेयर कर होगा अगर आप अच्छा खासा भी उस दे दोगे मुझे लगभग अगस्त तक तो आफ्टर दी अगस्त वी विल स्टार्ट अगें फॉर टार्गेटिंग देसंबर ना आपने अभी तक डाइवर्सिटी ओफ लाइफ के वीडिया है ना ही आप जो आपका एक और मैं यू तो नहीं का सकते पीवाई क्यों चला रहा हूं जेनरल अप्टिट्यूट का उसके ऊपर भी आपने कोई भी अच्छा कासा भी उस नहीं दिया लगभग 20-30 भी नहीं है साथ-ाठ भी उते रहे हूं तो उससे कोई प्रुसाहन तो मुझे नहीं मिला पर चलिए डैबसिटी ओफ लाइब में आज है टर्म ओडोनेटा ओडोनेटा टर्म जो है यह एक इनसेक्ट का ओडर है जिसके पास जिसमें ड्रेगन फ्लाई या डैमसल फ्लाई उनको रखा जाता है पर ओडोनेटा टर्म अगर आप ड्रेगन फ्लाई या डैमसल फ्लाई को अगर द कि उनके पास जो है compound eyes होता है लेकिन वह बहुत बढ़ा होता है मतलब ओडो नेटा टॉम अगर कहीं दिया गया है अगर मैच आप फॉलॉविंग में होगा तो ओडो नेटा को हम लार्ज से कंपाउंट या फिर द्रेगन के लिए ार्डें संद एक सेंब उसे तरह था इसन ओपटेरव इसका होता है नेयरो व्म फ्रीग्ड विदो य॥ सीघ क्या होता है नेयरो विंग्ड इंवूिंग विद सीघा इसमें होता है trips आक्टेटी क्या है over इसके बाद है बीटल ग्रुप में आता यह बीटल का जू है आपका हॉडर है और बीटल का आपका के फीचर है है ह्वा है soft membranous होता है बट 4-bing जो है वो ठिक होता है तो ये कोलियोप्टेरा का example है उनाइकोफोरंस इसे हम वालवेट वाम के नाम से जानते हैं और यह आर्थोपोडा और टाडीग्रेडा का close relative है इसे लिए इसे हम पैन आर्थोपोड कहते हैं पैन टॉम का मतलब होता है आर्थोपोड से पहले आने वाला पैन आर्थोपोड आर्थोपोड से पहले आने वाला एनी लीड के बाद तो मॉलस्कस जो है वो आर्थोपोड के पहले आते हैं एनी लीड के बाद आते हैं आर्थोपोड वॉल्विट वॉम के नाम से जाना जाता है और यह टाडी ग्रेडा के साथ ज़्यादा रिजम्बलेंस रखता है इसलिए इसे हम पैन आर्थोपोड के नाम से जानते हैं टार्डी ग्रेडा के बाद एक और है उनाइकोफोरंस और एक और टर्म हम लोग यूज़ करते हैं टार्डी ग्रेडा और उनाइकोफोरंस के अलाबा क्या है आपको पता हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो टार्डीग्रेटा हो गया और आपका हो गया उनाइकोफोरंस इसके लाबा एक और टर्म है पिक्नोगोनेडिया नहीं पता था ना इसलिए मैं आप पॉस करके लिया पिक्नोगोनेडिया मिन्स टाडिक्रेटा पिक्नोगोनीडिया और उनाइकोफोरंस को पैन आर्थोपोड में रखा जाता है टेक्सोन पैन आर्थोपोड ट्राइनोबाइट्स जो है यह एक इक्स्टिंट मेराइन आर्थोपोड है लेग वाला है यह इसलिए मिला है क्योंकि इनके पास six leg होते है या three pair of legs होता है इसके अलावा जितने भी आर्थोपोड हैं उनके आस more than three pair leg मतलब six से ज़ादा होता है चैली सिरेटा जो है चैली सिरेटा इसमें दो बॉडी सिगमेंट होती है और six pair appendages होते हैं चैली सिरेटा के पास दो बॉडी सिगमेंट होती है जिसे हम टेगमेटा कहते हैं और इसके अलावा six pair appendages होती है देखो जो आपका डाइप टेरा का मतलब होता है दो गविंग दो तरीके के विंग हो सकती है ओन्ध विंग अगर एक ही विंग उनका फंक्शनल है मतलब दूसरा विंग का तो कोई न कोई काम होगा इन सारे इन्सेक्ट में जो सकेंड विंग होती है उसका हाल्टर्स के रोप में बदल जाती है वह मौरीफाइड हो जाती हाल्टर्स के रोप में जो की balancing organ की तरह काम करता है और या fruit fly में भी आपने इसका नाम सुना होगा फिर fruit fly में हाल्टर्स होती है जो balancing organ की तरह काम करता है In order to attain maturity अब देखिये insect के case में क्या होता है कि insect सबसे पहले जो इंशेक प्रोड्यूस करते हैं वह एक करते हैं एक से लार्वा से प्यूपाः एक प Rise से अडल्ट अब यहा पर देखना यह है कि लार्वा posição अला को एक से लारवा, लारवा से प्यूपा, प्यूपा से अडल्ट, इन तीनों के case में बहुत ही drastic morphological changes होता है, क्या होता है, drastic morphological changes, जैसा आपको लारवा दिखता है वैसा प्यूपा नहीं होता, जैसा प्यूपा दिखता है वैसा अडल्ट नहीं होता, इस तरह की चीजे, इस तरह क development जिसमें बहुत ही ज़्यादा complex morphological changes आते हैं उस term को हम metamorphosis कहते हैं वहीं लिकाइं, to order to attend the maturity, some insects pass through the four different stages, egg, larva, pupa and adult these are, there are many changes in form, it is called a complex metamorphosis अगर कोई भी insect in चारो, जो कि egg, larva, pupa and adult, इन चारो stage को cross करता है या इन चारो stage को sow करता है, तो उस तरह के metamorphosis को हम बोलते हैं complete metamorphosis या holo metabolas development, holo metabolas development इसके अलाबा metamorphosis की और भी types हैं, अगर आपको चाहिए वीडियो तो definitely आपको views इस पर सो करने होंगे या आपको comment करना होगा, metamorphosis बहुत ही complex phenomenon है जो कि बहुत ही interesting भी है, तो अगर आपको चाहिए वीडियो जस्ट कमेंट, drop the comment in the comment box एक होता है, l-a-c-e, les wings, order, neuroptera, beetle, colioptera, यह उपर ही बताया, butterfly या moth को lepidoptera, true flies को diaptera, और wasp भी को hemnoptera, यह order हैं, यह क्या है, match of the following में, PYQ में पूछा गया था, इसलिए मैं यहां पर लेके आया, neuroptera, les wings को, beetles को हम, colioptera बोलते हैं, butterfly moth को हम, lepidoptera बोलते हैं, true flies को diaptera बोलते हैं, और wasp and bee को हम hemnoptera बोलते हैं, horse soup crab, जो है, horse soup crab, या, एक marine और breckswater arthropod है, जिसकी family, lemulidia है, the only living member of the order, gypho syura, देखो, gypho syura का, एक इक लौता, एक लौता, family, lemulidia है, जो जिन्दा है, बाकि सब के सब extent हो चुके हैं, but यह arthropod जो है, यह brecks और marine water में पाए जाता है, और इसका नाम है horse soup crab, horse soup crab जो है, वो crab term से confused होते हैं, इसलिए यह पूछा जाता है, horse soup crab, true crab नहीं है, जो crab है, वो है crustacean में रखे गए हैं, बट यह crustacean में ना होके, chalicyrata है, यह chalicyrata है, जो कि arachinates के, मतलब, जो arachinates से similarities हो करते हैं, closely related जो है arachinates के हैं, इन सभी पाग आपको वीडियो चाहिए, तो definitely आपको comment करना होगा, जब अगर आप बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करोगे, तो I will come with the every point details, जितनी यह details है, क्याली सिरेटा का क्या मतलब है, arachinates का क्या मतलब है, crabs का क्या मतलब है, horseshoe crab क्या हता है, definitely इसके उपर हम वीडियो बनाएंगे, लेकिन अगर आप जल्दी-जल्दी comment करोगे, जल्दी-जल्दी आप वीडियो को share करोगे, उतनी जल्दी-जल्दी हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे, तो they are not a true crab, horseshoe crab is not a true crab, that is a chalicyreta, chalicyreta not a crustacean, और chalicyreta जो होती है, वो arachinids के साथ closely related है, ना कि कस्टेशियन के साथ, यहाँ पे जो arachinids है, arachinids जो है, आपका spider की फैम, जो spider है, उसमें आती है, spider के पास कितने लेग होते हैं, four pair होते हैं, flu and lice are the parasites and that live on the skin of an affected dog, they are actually a small insect and feed by chewing on the skin of the dog and by sucking the blood depending on the type of the louse, flu and lice या louse जो होते हैं, यह skin पे पाए जाते हैं, सिर्फ डॉग के नहीं, हम लोगों में भी lice पाए जाता है, जो कि हमारे skin को खानता है, या फिर blood को सक करता है, depend करता है कि वो किस तरह की life है, जो arachinids उपर हम बात कर रहे थे, यह class jointed legged invertebrate animal हैं और इनका subphylum chalicerata है, या chalicerata है, अरachinids में हमारा क्या क्या आता है, spider, scorpion, ticks, mates, pseudoscorpion, harvest man, camel spider, vape spider and venegrons. एक term है, frenulum, frenulum term जो है, यह use होता है, to represent the bristle, present at the root of the hind wings of the most moth and butterflies, which engage with a small hook and tuff on the forewing, या forewing को हम क्या बोलते हैं, retinaculum to join the wing together, लेको, fernaculum क्या है, यह एक structures होती है, या यह एक bustle होती है, जो कि हिंद wing के root में होती है, किसमें हो सकती है, यह fernaculum present, moth या butterfly में, इसका काम क्या होता है, है, four wing को, joint करने का, tough on the four wing, to join the wing together, तो four wing, जो दो four wing हैं, उनको बीच में, जोरने के लिए, जो होता है, वो structure, जो जोरने वाले structure होती है, that is called the frenulum, frenulum, connect the hind wing and four wing, and make the two wing act as a single surface during the flight, four wing और hind wing को जोर देती है, और उससे जोरने से क्या होता है, single surface area बनाता है, जो कि flight के लिए बहुती ज़्यादा useful है, या flight के लिए adaptation, मतलब therm, जो aerodynamic होती है, aerodynamic से overcome करने के लिए, ये structure, दोनों wing आपस में जुर कर, single surface बना के flight करती है, और flight करने वाले, जो हैं, वो मौथ और butterfly दोनों होते हैं, तो इन दोनों के कारण, मतलब इन दोनों के दोनों wing को, four wing और हिंद wing को, जोरने के लिए जो time होती है, उसे बोलते हैं, frenulum, अब मौथ और butterfly में क्या difference है, ये आपका काम है, हमें comment करना, जोलोजी वाले जरूर कमेंट करें, और इसी तरह कि ये वीडियो चहिए, definitely वीडियो को share करें, बैबाए,